क्या हम किसी विशाल से आधुनिक प्रजाति के एलियन के दिमाग में रहते हैं? क्या हम साक्षात भगवान के ही दिमाग के अंश है? क्या हमारा universe जिंदा है? I mean, हमारे ब्रह्मांड पर जरा नजर डालिए, ये कितना ही मेल खाता है एक जीव के ब्रेन सेल्स के साथ। सिमिलर स्ट्रक्चर, सिमिलर कनेक्शंस और सिमिलर एक्टिविटीज जो फिजिक्स के सेम कायदे कानूनों से चल रही है। ये कोई मनगढ़ंत इमेजिनेशन नहीं है, बल्कि कुछ बहुत ही काबिल वैज्ञानिकों द्वारा पब्लिश्ड एक फैसिनेटिंग साइंटिफिक डिस्कवरी है। साल 2020 में एस्ट्रोफिजिसिस्ट फ्रैंको वाजा और न्यूरोसर्जन एल्बर्टो फेलेटी हमारे ब्रेन के दो पार्ट सेरेबेलम और सेरेब्रम पर एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर रहे थे। इस एक्सपेरिमेंट के दौरान जब उन्होंने अपने माइक्रोस्कोप से ब्रेन के सैंपल्स पर जूम किया तो सडनली उन्हें एक ऐसी चीज मिली जो दिखने में काफी फेमिलियर थी लेकिन अपने आप में ही काफी वियर्ड। उन्होंने देखा 40x magnification पर ब्रेन में जो स्ट्रक्चर्स दिखाई दे रहे थे वो बिल्कुल जेम्स वेब space टेलीस्कोप द्वारा खींचे गए universe के इस पिक्चर से मेल खा रहे थे। अब दिखने में डेफिनेटली काफी मेल खा रहे हैं, लेकिन क्या इसका मतलब हमारा universe किसी AdvancedBeing का एक बहुत बड़ा ब्रेन है? कुछ ही मिनटों में आप जानेंगे उस रिसर्च ने क्या क्या खुलासे किए। बट अभी के लिए अगर universe एक विशाल ब्रेन है, ये साइंटिस्टों को कभी पता भी नहीं चलता, तो भी माइंड you बहुत ही जल्द वो खुद इसे एक जिंदा ब्रेन में बदलने वाले थे, क्योंकि हमारे साइंटिस्ट एक ऐसे नैनोबॉट पर काम कर रहे हैं जो करीब 20 महीनों के अंदर पूरे पृथ्वी को दीमक की तरह निगल सकता है और कुछ सालों में पूरे के पूरे ब्रह्मांड तक। This is fascinating. But क्या ये हम ह्यूमंस के लिए डरने वाली बात होगी या मानवता का एक बड़ा अचीवमेंट? और नैनोबॉट एग्जैक्टली होते ही क्या है, इसे आगे कहानी में हम डिटेल में समझेंगे। बट इससे पहले फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, चलो जरा ये देख लेते हैं कि इन दोनों रिसर्चर्स को हमारे दिमाग और universe में क्या क्या सिमिलैरिटीज मिली। सो वाजा और फेलेटी की एक्सपेरिमेंट काफी सिंपल थी। इन्होंने इसमें हमारे ब्रेन और universe की सिमिलैरिटीज को तीन बेसिक पैरामीटर्स पर चेक किया। पहला अपीयरेंस, दूसरा स्ट्रक्चर और तीसरा कॉम्पोजिशन। सो सबसे पहले जब उन्होंने universe और ब्रेन को कंपेयर किया तो उन्हें दूर दूर तक इसमें कोई भी सिमिलैरिटी नहीं नजर आई थी। But then out of curiosity उन्होंने सोचा कि क्यों ना इन्हीं ब्रेन स्ट्रक्चर्स को माइक्रोस्कोप में मैग्निफिकेशन बढ़ाकर देखा जाए, देखते हैं कि कैसे पैटर्न्स नजर आते हैं। और फिर जैसे ही उन्होंने मैग्निफिकेशन को बढ़ाया, उन्हें यह देखा ब्रेन के सैंपल्स में universe में मौजूद गैलेक्सीज जैसे छोटे छोटे डॉट्स थे, यानी कि ब्रेन सैंपल्स और universe के इमेजेस पर थोड़ा सा ही जूम करने पर उनमें सिमिलैरिटीज दिखना शुरू हो गए। एंड फाइनली जब उन्होंने इन सैंपल्स को अपने मैक्सिमम मैग्निफिकेशन पर जूम किया, then they were literally shocked.
क्योंकि इस पॉइंट पर उन्हें दोनों भी सैंपल्स में छोटे छोटे डॉट्स के साथ उन डॉट्स को जोड़ने वाले लाइंस भी दिखाई देने लगे, बिल्कुल universe के इमेज की तरह। सो वंस अगेन, जैसे आप यहां पर देख सकते हो, हमारा ब्रेन और universe दोनों भी दिखने में स्ट्रक्चर वाइज काफी सिमिलर दिख रहा है और इसीलिए फर्स्ट पैरामीटर को टिक करने के बाद अब बारी थी उनके सेकेंड पैरामीटर को जांचने की। और इस जांच का नतीजा कुछ ऐसा निकला जिसे शायद उन्होंने कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किया होगा। उन्होंने यह देखा ऑन एन एवरेज ब्रेन का एक न्यूरॉन उसके बगल में मौजूद 4 न्यूरॉन्स के साथ कनेक्टेड होता है और वहीं पर universe में भी ऑन एन एवरेज एक गैलेक्सी उसके बगल में मौजूद 5 गैलेक्सीज के साथ कनेक्टेड होती है। This was crazy. Micro level पर उनके स्ट्रक्चर में इतनी स्ट्राइकिंग सिमिलैरिटी थी, ये दोनों पैरामीटर्स इसी ओर इशारा कर रहे थे कि universe शायद वाकई में एक ब्रेन हो सकता है। लेकिन इस बात को और पुख्ता करने के लिए उन्होंने अपने फाइनल पैरामीटर पर भी इन्हें कंपेयर करना शुरू किया। इसमें उन्होंने सबसे पहले इन दोनों में मौजूद ऑब्जेक्ट्स के नंबर्स को कंपेयर किया और इनके कैलकुलेशन के मुताबिक ब्रेन में 69 बिलियन न्यूरॉन्स है और universe में 100 बिलियन गैलेक्सीज है। एंड now I know काफी ज्यादा डिफरेंस लग रहा होगा, बट सरप्राइजिंगली ब्रेन के 69 बिलियन न्यूरॉन्स उसका 30% मास है और universe के 100 billion galaxies, you guessed it right, universe का 30% मास है। एंड that's not all, ये सिमिलैरिटीज यहीं पर खत्म नहीं होती। इनके बचे हुए 70% मास का कॉम्पोजिशन भी सिमिलर है। I mean, दोनों भी एंटिटीज यानी कि ब्रेन और universe मेजरली ऐसे इनर्ट सब्सटेंसेस से बने हैं जो अपने आसपास के किसी भी चीज के साथ इंटरैक्ट नहीं करते। ब्रेन के केस में फॉर एग्जाम्पल वो सब्सटेंस है पानी और universe के केस में वो सब्सटेंस है डार्क एनर्जी। लेकिन friends, hold on a bit, क्या हम सिर्फ स्ट्रक्चरल सिमिलैरिटीज के बेसिस पर universe को ब्रेन का एक रेप्लिका कह सकते हैं? क्योंकि ब्रेन का मेजर काम होता है सोचना, तो क्या हमारा universe भी सोच सकता है? Is our universe alive? अगर हां, तो हमें पता कैसे चलेगा? तो देखो, जब न्यूरॉन्स के अंदर एटॉमिक लेवल पर एक हलचल होती है तब वो इससे इन्फ्लुएंस होकर रैंडमली एक्ट करने लगते हैं। इस एक्ट के दरमियान वो अपने आसपास के न्यूरॉन्स को भी इन्फ्लुएंस करते हैं, जिससे उन सभी न्यूरॉन्स में एक कनेक्शन बनता है और वही कनेक्शन ब्रेन में थॉट्स को जन्म देता है। बिल्कुल इसी तरह जब गैलेक्सी में मौजूद प्लैनेट, स्टार्स और एस्ट्रॉइड्स किसी दूसरे प्लैनेट या स्टार के साथ कोलाइड करते हैं या ग्रेविटेशनली इंटरैक्ट करते हैं, तो इनके ऐसे रैंडम मूवमेंट्स की वजह से उनकी आसपास की चीजें भी इंफ्लुएंस होती है और यही इंटरैक्शंस फिर पूरे गैलेक्सी के ग्रेविटी को इंफ्लुएंस करता है, जो इन टर्न इसकी मदद से दूसरे गैलेक्सीज के साथ कम्युनिकेट करते हैं। And this is when universe में एक इवेंट पैदा होता है, just like a thought in our brain. So क्या यही यूनिवर्सल इवेंट्स असल में universe के थॉट्स हैं? अब न्यूरॉन्स में चल रहे इंटरैक्शंस की वजह से अगर ब्रेन जिंदा हो सकता है तो फिर क्या गैलेक्सीज के इंटरैक्शन से हम ये भी कह सकते हैं कि universe भी जिंदा है? Well, that's a fascinating thought, right?
अब जस्ट because इस सवाल का जवाब हमारे पास नहीं है, मे बी आप लोग को ऐसा लग रहा होगा कि ये कॉन्सेप्ट काफी सिली है, but let me inform you, साइंटिस्टों का ऐसे वियर्ड और सिली थॉट्स को फॉलो करने के पीछे एक मेजर रीजन है। वो ये है कि universe के एक ब्रेन होने से फिजिक्स के कई सारे लॉन्ग स्टैंडिंग प्रॉब्लम्स सॉल्व हो सकते हैं, including the biggest problem of the all, quantum physics और क्लासिकल फिजिक्स के बीच का कनेक्शन ढूंढने का। सो आइंस्टाइन की रिलेटिविटी ब्लैक होल्स और गैलेक्सीज जैसे बड़े ऑब्जेक्ट्स के बिहेवियर्स को प्रेडिक्ट करती है और quantum mechanics electrons, protons, quarks, atoms जैसे छोटे छोटे ऑब्जेक्ट्स के बिहेवियर को प्रेडिक्ट करती है। दोनों भी थियरीज अपने डोमेन्स के बाहर एकदम यूजलेस है और साइंटिस्टों को अभी तक कोई ऐसी थियरी या इक्वेशन नहीं ढूंढ पाए हैं जो प्रोटॉन से लेकर गैलेक्सीज तक सभी ऑब्जेक्ट्स के बिहेवियर्स को प्रेडिक्ट कर सके। और ऐसे में अगर हम universe को एक ब्रेन मानते हैं तो उसमें मौजूद ऑब्जेक्ट्स के बिहेवियर को हम इन दो इक्वेशन से डिस्क्राइब कर सकते हैं। And here's where it gets more interesting. ये दोनों इक्वेशंस रिलेटिविटी और QuantumMechanics जैसे एक दूसरे के ऑपोजिट्स होकर भी कुछ स्पेशल कंडीशंस में दोनों भी सेम रिजल्ट्स देते हैं। यानी कि अगर universe एक ब्रेन है तो हम उसमें मौजूद प्रोटॉन से लेकर गैलेक्सीज तक सभी ऑब्जेक्ट्स के बिहेवियर्स को एक सिंगल इक्वेशन से समझ सकते हैं। अब कुछ याद आया? थियरी ऑफ एवरीथिंग के लिए भी हम एक सिंगल इक्वेशन ही कब से ढूंढ रहे हैं, एक इक्वेशन जो पूरे universe को डिस्क्राइब कर सके। बिसाइड्स, हमारे universe में आज ऐसे 26 फिजिकल कांस्टेंट्स हैं जिनके एकदम सही मात्रा में होने की वजह से ही हमारा पूरा universe बन पाया है और टिका हुआ है। एग्जाम्पल के लिए ग्रेविटेशनल कांस्टेंट को ही ले लो, अगर इसकी वैल्यू थोड़ी भी ऊपर नीचे हुई तो हमारा universe कभी बन ही नहीं पाता। और इसे 1961 में एस्ट्रोफिजिसिस्ट रॉबर्ट डिकी ने प्रूव भी किया है। सो इसका मतलब बिल्कुल साफ है, universe को ब्रेन का एक रेप्लिका समझने से काफी सारी चीजें सेंस बनाने लगती है। But friends, you know what, जहां पर एक ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट इसे सपोर्ट कर रहे हैं, वहीं पर एक दूसरी लॉबी भी है जो इसे टोटल नॉनसेंस समझती है। उन्हें ऐसा लगता है कि यह सिर्फ हमारा कंफर्मेशन बायस है जो हमें वही चीज दिखा रहा है जो हम देखना चाहते हैं, क्योंकि थर्मोडायनामिक्स की नींव रखने वाले फिजिसिस्ट लुडविग बोल्ट्जमैन के हिसाब से यह सब कुछ जो हमें दिख रहा है वो महज बस एक इल्यूजन है। लाइक इस क्लिप को देखो, इस क्लिप में दिखाया गया स्ट्रक्चर एक सर्टेन एंगल पर ही एक फेस बनाता है। अगर हम इसे थोड़ा सा भी मोड़ दे तो आप देख सकते हो ये एक लकड़ियों का रैंडम स्ट्रक्चर है। जस्ट लाइक this, मैंने जो आपको जेम्स वेब space टेलीस्कोप की पहली इमेज दिखाई थी उसके साथ भी ऐसा हो सकता है। जैसे ही हम यहां पर अपना पर्सपेक्टिव बदलेंगे तो इन इमेजेस में दिख रहे गैलेक्सीज का अरेंजमेंट भी चेंज हो जाएगा। अब चलो मान भी लेते हैं कि हमारा ब्रेन इसमें ट्रिक नहीं हुआ है और universe सच में एक लिविंग ब्रेन ही है, तो इस कॉन्सेप्ट में भी अभी तक एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। हमारे ब्रेन का साइज है 140 मिलीमीटर और उसमें इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स या इंफॉर्मेशन 100 मीटर्स पर सेकेंड के स्पीड से ट्रैवल करती है। यानी कि हमारे केस में एक थॉट इंस्टेंटेनियसली जनरेट होता है। अब यही चीज अगर हम universe पर अप्लाई करें तो ऑब्जर्वेबल universe का साइज है 93 बिलियन लाइट ईयर्स और इसमें इंफॉर्मेशन 3 into 10 raised to the power of 8 meters per second की स्पीड से ट्रैवल करती है। यानी कि हमारे ब्रेन के कंपैरिजन में universe में एक थॉट को बनने के लिए tens of billions of years लगेंगे, जबकि इस universe की एज ही है 13.6 बिलियन ईयर्स। और इसीलिए फ्रेंड्स, हमें कुछ और पुख्ता सबूत लगेंगे before we can truly conclude कि हाँ, ब्रह्मांड वाकई में एक दिमाग है और साइंटिस्ट इस पर अभी काम भी कर रहे हैं। पर इस कॉन्सेप्ट ने इमेजिनेशन के फ्लड गेट्स ओपन कर दिए, बिल्कुल सिमुलेशन थियरी की तरह, जो ये दावा करती है कि हमारा ब्रह्मांड एक एडवांस्ड एलियन प्रजाति द्वारा क्रिएटेड एक सिमुलेशन है। अब इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो ऑलरेडी बनाया जो आप सिंपली यूट्यूब पर सर्च करके देख सकते हो। But talking about simulation and brain, जिस स्पीड से आज इंसानों की टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो रही है, हमारे खुद के पास ही वो पावर आ जाएगी जो पूरे ब्रह्मांड को ही एक विशाल दिमाग बना सकती है। Welcome nanobots. एक कंप्यूटर इंजीनियर बिल जॉय के प्रेडिक्शन के अनुसार 2030 तक ऐसे नैनोबॉट्स बनने वाले हैं जो अपने आप को रेप्लिकेट करके अपने जैसे ही कई सारे नैनोबॉट्स बना सकते हैं। और अगर ये किसी गलत इंसान के हाथ लग गए तो वो पोटेंशियली इनसे पूरे universe को तक खत्म कर सकते हैं। You will be shocked to know कि ऐसे नैनोबॉट्स 2030 छोड़ो 2020 में ही बन चुके हैं। दरअसल साल 2020 में कुछ यूनिवर्सिटीज के रिसर्चर्स ने फ्रॉग्स के कुछ स्टेम सेल्स को लिया और उन्हें एआई की मदद से मॉडिफाई करके सूटेबल एनवायरनमेंट में ग्रो करने के लिए रख दिया। कुछ दिनों बाद जब उन्होंने उन सेल्स को नॉर्मल सेल्स के साथ रखकर माइक्रोस्कोप के नीचे ऑब्जर्व किया, तब दे वर माइंड ब्लोन। उन्होंने देखा कि एआई मॉडिफाइड सेल्स उनके सराउंडिंग में मौजूद नॉर्मल सेल्स को खाकर अपने जैसे ही दूसरे एआई मॉडिफाइड सेल्स पैदा कर रहे हैं। अब अगर हम इसी बिहेवियर को कंसिडर करें कि ये नैनोबॉट्स एक मिनट में एक नया नैनोबॉट बना रहे हैं, तो इस स्लो रेट पर भी वो सिर्फ 20 महीनों के अंदर पूरे पृथ्वी पर कब्जा कर सकते हैं और एक network of consciousness and intelligence बिछा सकते हैं, जो कि और एक्सपैंड होता चला जाएगा गैलेक्सीज तक, क्लस्टर्स तक और फाइनली पूरे universe भर में। एंड then उस पॉइंट पर अगर कोई हमारे ब्रह्मांड को देखेगा तो उन्हें ऐसे लगेगा कि ये एक बड़ा जीता जागता एक्टिव ब्रेन है और इलॉन मस्क का एआई थ्रेट सच साबित होगा।
Mark my words, AI is far more dangerous than nukes.
So definitely ये टेक्नोलॉजी गलती से भी गलत लोगों के हाथ में ना लगे, बस यही हमारी दुआ रहेगी। बट अभी के लिए we are left with only one question. So friends, आपको क्या लगता है, क्या वाकई में हमारा universe एक AdvancedBeing का ब्रेन है? कमेंट्स में जरूर बताना आपकी क्या ओपिनियन है, क्योंकि आए दिन universe के बारे में ऐसी कई सारी नई हाइपोथेसिस सामने आती रहती है जिस पर लोग अपने ओपिनियंस देते रहते हैं, लेकिन उसमें से कुछ ही हाइपोथेसिस सभी साइंटिफिक टेस्ट को पास कर पाती है। लाइक रिसेंटली कुछ कॉस्मोलॉजिस्ट ने यह प्रूव किया है कि हमें जो एज ऑफ universe बताया गया है वो एक्चुअली में गलत है। उनकी रिसर्च के अनुसार बिग बैंग 13.7 बिलियन ईयर्स पहले नहीं हुआ था जैसे हमें बताया गया है, बल्कि 27 बिलियन ईयर्स पहले हुआ था।
क्योंकि उन्हें कुछ ऐसे गैलेक्सीज मिले हैं जो 13.7 बिलियन ईयर्स से कहीं ज्यादा पुराने हैं। अब उन्होंने उन गैलेक्सीज को आखिर ढूंढा कैसे और उन गैलेक्सीज ने और क्या क्या सीक्रेट्स खोले, इन सभी सवालों के जवाब मैंने अपने एक वीडियो में ऑलरेडी डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है, जो कि आप यहां पर क्लिक करके उसे देख सकते हो, आई बटन दबाकर या यहां पे कहीं पे आ जाएगा। और फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगा, एक नया पर्सपेक्टिव, एक नया डिमेंशन इसने आपके सामने खोल दिया, जिसने आपकी क्यूरियोसिटी को स्पार्क किया। अगर हाँ तो सब्सक्राइब कर लो और लाइक करना मत भूलना। And see you next time. Till then, as always, stay curious, keep learning and keep growing. जय हिंद।